नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल Agristudy पे। दोस्तों, मैंने कुछ महीने पहले FCI यानी कि Food Corporation Of India के बारे में एक वीडियो बनाया था। उसके कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझसे पूछ रहे थे कि इसका Notification कब आएगा, इसका वैकेंसी कब रिलीज़ होगा। तो दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, FCI job के Notification आ चुका है और इसके लिए जो जो डिटेल्स आपको जानना ज़रूरी है वो सब इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। दोस्तों, एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए जो इम्पोर्टेंट job है वो है असिस्टेंट General Manager Technical यानी कि एजीएम टेक्निकल। ये पोस्ट कोड है इसका बी और इसका पे स्केल है सिक्सटी थाउजेंड से वन लाख एट्टी थाउजेंड। मतलब आप समझ सकते हैं इसका पे स्केल बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लुक्रेटिव सैलरी है। इसके लिए जो जो डिटेल्स है, जैसे कि मैक्सिमम एज लिमिट कितना रहेगा, आपका मैक्सिमम एज लिमिट फर्स्ट जनवरी 2021 के हिसाब से कैलकुलेट किया जाएगा और मैक्सिमम एज लिमिट होगा 28। इसमें आपको कुछ एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा। एस सी एस टी वालों को 5 साल की एज रिलैक्सेशन, ओबीसी वालों को 3 साल की एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इसमें टोटल पोस्ट कितने हैं। इसमें एस सी एस टी वालों के लिए 5 और 1 पोस्ट है, ओबीसी वालों के लिए 4 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 3 पोस्ट, अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए 14 पोस्ट है, यानी कि कुल मिला के 27, 27 पोस्ट है एजीएम टेक्निकल में। एजीएम के लिए आपका रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए? आपके पास मिनिमम bsc agriculture डिग्री होना चाहिए, ये कोई भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। आपके पास मिनिमम 55% मार्क्स भी होना चाहिए। इसके अलावा जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है, अगर उनके पास बीटेक डिग्री है तो वो एग्ज़ाम दे पाएंगे। इसके आगे आप बहुत सारे लोग मुझे कमेंट में पूछते हैं एक ही क्वेश्चन, फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट एग्ज़ाम दे पाएंगे या नहीं? तो मैं बता दूं, फाइनल ईयर के स्टूडेंट एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, क्योंकि इन्होंने बताया है आपका जो क्वालिफिकेशन है वो फर्स्ट जनवरी 2021 के पहले कंप्लीट हो जाना चाहिए। यानी कि अगर आप एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं, आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री 2021 फर्स्ट जनवरी से पहले कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो जो स्टूडेंट अभी फ़िलहाल बीटेक या फिर bsc agriculture डिग्री कर रहे हैं वो एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। असिस्टेंट General Manager Technical को छोड़ के और भी बहुत सारे पोस्ट आया हुआ है, जैसे कि assistant General Manager general administration, assistant General Manager accounts, assistant General Manager law, इन सब पोस्ट में आप केवल एक ही पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट में अप्लाई करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं आपका एप्लीकेशन प्रोसेस कैसा रहेगा। आपको एप्लीकेशन ऑनलाइन मोड में करना होगा। आपका जो एग्ज़ाम वो एग्ज़ाम भी ऑनलाइन ही होगा। पहले आपका एक ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका एक इंटरव्यू कंडक्ट किया जाएगा। इन दोनों के हिसाब से आपका सिलेक्शन किया जाएगा। रिटन एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स है फिफ्टी परसेंट, यानी कि अगर आप जनरल स्टूडेंट है, अगर आप रिटन एग्ज़ाम में फिफ्टी परसेंट मिनिमम स्कोर करेंगे तभी आपको इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। और ओबीसी, एससी, एसटी वालों के लिए ये है फोर्टी फाइव परसेंट। एक पोस्ट के लिए ये लोग तीन स्टूडेंट को इंटरव्यू में बुलाएंगे, यानी कि टोटल ट्वेंटी सेवन पोस्ट है, तो कुल मिला के एट्टी से एट्टी वन स्टूडेंट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। रिटन एग्जाम का नाइन्टी परसेंट और इंटरव्यू का टेन परसेंट एक साथ कैलकुलेट करके सिलेक्शन किया जाएगा। असिस्टेंट General Manager Technical के एग्जाम पैटर्न कैसा रहेगा? इनमें टोटल 180 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसके लिए टोटल 180 मार्क्स आपको दिया जाएगा। आपका टाइम लिमिट होगा टू एंड हाफ आवर्स। इनमें क्वेश्चन ज़्यादातर दो पार्ट में पूछा जाएगा, एक है जनरल एप्टीट्यूड से क्वेश्चन और दूसरा है आपका जो टेक्निकल डिसिप्लिन है उनमें से, यानी कि एग्रीकल्चर से। जनरल एप्टीट्यूड में टोटल 120 मल्टीपल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनमें हर एक क्वेश्चन में आपको 0.5 मार्क्स दिया जाएगा, यानी कि 120 क्वेश्चन के लिए टोटल 60 मार्क्स। और आपका जो सब्जेक्ट है उन सब्जेक्ट में 60 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको टोटल 120 मार्क्स दिया जाएगा। इनमें किसी भी क्वेश्चन में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। जनरल एप्टीट्यूड में आपको reasoning, data analysis, numerical ability से 30 question, general awareness, current affair से 30 क्वेश्चन, मैनेजमेंट एथिक्स, इन सभी चीज़ों से 30 question, agriculture, agricultural economy, computer awareness में से 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आपका जो रेलिवेंट डिसिप्लिन है उनमें 60 क्वेश्चंस आपको पूछा जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।